Hello friends, welcome back to my channel भारतीय संविधान। आज का हमारा टॉपिक है टॉप क्वेश्चंस मैंने लिए हैं इसमें, जो कि हमारे हर एग्ज़ाम में ज़्यादा से पूछे जाते हैं। और संविधान एक ऐसा टॉपिक है जिसके हर क्वेश्चन आते ही आते हैं। लगभग चार से पाँच क्वेश्चन इसके हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो लास्ट तक की देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए 9 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 6 दिसंबर 1986, ऑप्शन सी 3 दिसंबर 1998, ऑप्शन डी 2 दिसंबर 1980। तो फ्रेंड, इसका क्या होगा करेक्ट आंसर? ऑप्शन ए 9 दिसंबर 1946 को हमारा जो संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत की संविधान सभा का गठन किस योजना के आधार पर हुआ? तो फ्रेंड, किस योजना के आधार पर भारत का संविधान सभा का गठन हुआ है? ऑप्शन ए विवल योजना, ऑप्शन बी माउंटबेटन योजना, ऑप्शन सी कैबिनेट मिशन योजना, ऑप्शन डी अन्य। तो फ्रेंड, इसका करेक्ट आंसर है हमारा कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर हमारा जो फर्स्ट संविधान हुआ था भारत का, वो प्रारंभ हुआ है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संपत्ति के अधिकार से संबंधित संशोधन किसमें है? तो फ्रेंड्स, संपत्ति के अधिकार से संबंधित संशोधन किसमें कहा गया है? ऑप्शन ए 89 एवं 98, ऑप्शन बी 52 एवं 91, ऑप्शन सी 67 एवं एवं 78, ऑप्शन डी 78 एवं 42। तो फ्रेंड, जो हमारा करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी 52 एवं 91। इसमें से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो ऑप्शन ए संपत्ति का, ऑप्शन बी धार्मिक स्वतंत्रता का, ऑप्शन सी समानता का और ऑप्शन डी अन्य। तो फ्रेंड, इसमें से कौन सा करेक्ट आंसर होगा जो हमारे क्वेश्चन में पूछा गया है मौलिक अधिकार नहीं है, हमसे इसमें मौलिक अधिकार नहीं है का पूछा गया है। तो संपत्ति का अधिकार जो है वो मौलिक अधिकार में नहीं माना जाता है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में संघ और राज्यों के लिए एक ही संविधान किस राज्य में नहीं है? तो फ्रेंड, भारत में संघ और राज्यों के लिए एक ही संविधान किस राज्य में नहीं माना जाता है? Option A Jammu and Kashmir में, ऑप्शन बी आसाम में, ऑप्शन सी दिल्ली में, ऑप्शन डी केरल में। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है फ्रेंड वो है Option A Jammu and Kashmir में हमारा जो संघ और राज्यों के लिए जो एक ही संविधान इसमें नहीं माना जाता है। यहाँ भारत में ये एक ऐसा राज्य है जो कि अलग हो है। संविधान के किस संशोधन द्वारा मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है? तो फ्रेंड, संविधान में किस संशोधन के द्वारा मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है? ऑप्शन ए 42 संशोधन, ऑप्शन बी 31 संशोधन, ऑप्शन सी 44 संशोधन, ऑप्शन डी 36 संशोधन। तो फ्रेंड, जो हमारा आंसर है वो है हमारा ऑप्शन ए 42 संशोधन। 42 संशोधन में हमारा जो संविधान का संशोधन है वो मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है। फ्रेंड, आपको वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके बताएँ। भारत में उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है तो किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए राज्यसभा के सदस्यों द्वारा, ऑप्शन बी सांसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा, ऑप्शन सी राज्यों की विधानसभा द्वारा, ऑप्शन डी जनता के द्वारा। तो फ्रेंड, किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा, सांसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा जो भारत में उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है। फ्रेंड, आज के जो भी क्वेश्चन है वो सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो प्लीज़ वीडियो स्किप मत करिएगा। दल बदल निरोधक अधिनियम किस तिथि को शुरू हुआ? तो फ्रेंड्स, दल बदल निरोधक अधिनियम किस तिथि को हमारा स्टार्ट हुआ है? Option A 19 February 1985, option B 15 February 1985, option C 4 February 1984 and option D 1 February 1985। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 15 फेब। मूल संविधान में कुल भागों की संख्या कितनी थी? तो फ्रेंड्स, मूल संविधान में हमारी जो कुल भागों की संख्या है वो कितनी मानी गई है? और option A 22, option B 43, option C 23 and option D 24। तो फ्रेंड, इसका करेक्ट आंसर है 22, हमारी 22 मानी गई है। आठवीं अनुसूची में भाषाओं की कुल संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स, हमारी जो आठवीं अनुसूची है उसमें भाषाओं की कुल संख्या कितनी है? Option A 42, option B 22, option C 23 and option D 21। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है हमारा? ऑप्शन बी 22। हमारी आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएं होती हैं उनकी कुल संख्या होती है 22। वित्त आयोग का गठन कब किया गया था?
ए राष्ट्रपति, बी वित्त मंत्री, सी प्रधानमंत्री एंड डी सांसद। तो फ्रेंड्स, जो वित्त आयोग का गठन है वो कब किया गया था और किसने किया था? हमारा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है राष्ट्रपति। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? ऑप्शन ए 1985 में, ऑप्शन बी 1951 में, ऑप्शन सी 1998 में और ऑप्शन डी 1952। तो फ्रेंड्स, ये कब किया था? ऑप्शन बी 1951 में। भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, भारत में जो संविधान दिवस है वो हमारा कब मनाया जाता है? A twenty five November, B twenty three November, C twenty eight November and D twenty six November. तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा यहीं पे ख़त्म हो रहा है। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करके मुझे बताएं कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा।